Welcome to unique classes of RightWay. Elasticity of demand की आज आपकी क्लास नंबर एट्थ है। पिछले classes में मैंने काफ़ी सारे एक्सप्लेनेशंस किए थे, कुछ बच गए थे जिसको मैंने आज की क्लास में डिस्कस करना है। तो सबसे पहले आप स्टार्ट कीजिए और लिखिए क्लास नंबर एट्थ। आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा, sorry I am extremely sorry, आज ये क्लास नंबर एट्थ नहीं है, क्लास नंबर नाइन्थ है। एट्थ क्लास तो पिछली थी, ठीक है। तो इस क्लास में क्या होगा इसके बारे में बाद में बात करते हैं। सबसे पहले जो पिछले क्लास में बात हो गई है उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। बहुत क्विक टाइम है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएँगे, थोड़े से टाइम में इसको रिवाइज कर लेते हैं, जस्ट क्विक टाइम में, बिल्कुल भी कंक्लूजन डिस्कस कर लेते हैं सिर्फ कि हमने पिछले क्लास में क्या क्या पढ़ा था। मैं एक बार देख भी लेता हूँ कि पिछली क्लास कौन सी क्लास थी। क्लास नंबर एट्थ थी मेरे हिसाब से, यस एट्थ थी। आज की क्लास क्या है, नाइन्थ। आपने क्या क्या कंक्लूजन पढ़ा था पिछली क्लास में? वैसे आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए था क्योंकि आपको जो कुछ मैं पढ़ा रहा हूँ वो सारे आपको स्टडी मटेरियल के फॉर्म में मिलेंगे। अगर थोड़े बहुत मैं कुछ नहीं भी लिखवा पा रहा हूँ तो चिंता नहीं है, सब कुछ यहाँ पे एक्सप्लेन्ड होगा प्रॉपर तरीके से। मैंने पिछले क्लास में क्या किया था, मैंने ये रिलेशनशिप डिस्कस किया था आपसे, relationship of price elasticity also called own elasticity with total revenue, पूरा डिस्कस हुआ है। यही बात मैंने पिछले क्लास में बताई थी आपको। अगर इलास्टिसिटी लेस देन वन है तो इनके बीच में क्या रिलेशनशिप होगा, पॉजिटिव रिलेशनशिप होगा। ये सब आपको रनिंग मटेरियल है, पढ़ते जाना है। पिछले क्लास में सारा एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है ना। राइट सर, केस टू की बात भी थी, ये सारा देख लीजिए आप। इसके बाद रिलेशनशिप क्या हुआ था कि own elasticity and cross price elasticity, इनके बीच में क्या रिलेशन है, ये बात भी करनी थी। Own elasticity and cross elasticity बीच में मैंने क्या कहा था पहले, क्या मान लो कि पूरी इकोनॉमी दो ही गुड्स की बनी हुई है, एक्स एंड वाई की। ये सब बातें पिछली क्लास में हो चुकी है। आज मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा रिवीजन, और मैं स्टडी मटेरियल के फॉर्म में दिखा रहा हूँ कि ये सारी बातें यहाँ पे एक्सप्लेन्ड है, यहाँ से आप इसको बड़े आराम से कर सकते हो। यस सर। उसके बाद अगर मान लो कि दो ही गुड इकोनॉमी है एक्स एंड वाई की, price elasticity of demand of X is less than one, मतलब इनइलास्टिक है। अगर ये इनइलास्टिक है तो अगर उसकी प्राइस बढ़ेगी तो अल्टीमेटली उस पर एक्सपेंडिचर क्या होगा, बढ़ेगा, और वाई पे एक्सपेंडिचर क्या होगा, कम होगा। तो वाई पे एक्सपेंडिचर कम होगा तो वाई की क्वांटिटी कम हो जाएगी। एक्स की प्राइस बढ़ गई है और वाई की क्वांटिटी घट गई है, तो इसका मतलब ये कॉम्प्लीमेंट्स है। पढ़ा चुका हूँ इन बातों को, इनको यहाँ पे एक्सप्लेन कर रखा है केस ए के फॉर्म में, फिर केस बी के फॉर्म में, बड़े आराम से आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। रादर तरीका अच्छा ये होगा कि जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो ये स्टडी मटेरियल अपने सामने रखिए और साथ साथ रजिस्टर पेन जहाँ भी खाली जगह बचता है कुछ ना कुछ नोट करते हुए चलिए।
और मैंने इस तरह से डिज़ाइन किया कि ये आपके इको ऑनर्स सेमेस्टर वन में तो काम देगा ही देगा, आगे चल करके कुछ और तैयारी आप करना चाहेंगे, यूपीएससी करना चाहते हैं या फिर एमए इको एंट्रेंस करना चाहते हैं या इकोनॉमिक्स में कोई भी पेपर की तैयारी करना चाहते हैं, हर जगह ही आपको काम देगा। तो इसको हटाना नहीं है, संभाल के रखना है इन सब चीज़ों को, कॉन्सेप्ट भी रखना है और स्टडी मटेरियल भी रखना है। ठीक है सर, तो ये सब कहानी है। Now we extend analysis. मान लो दो गुड्स के बाद मैं इसको एन गुड्स पे ले आता हूँ, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेट था, मैंने इसको पूरा एक्सप्लेन कर दिया था, एन गुड्स पे क्या होता है पूरा एक्सप्लेन कर दिया था। यहाँ पे इन्होंने ये बताया है, मैंने इसको एक स्टेप और आगे ले आके बताया था। देख जाओ, हाँ, इसमें एक स्टेप और क्या बताया था कि मैंने इसको इस साइड कर दिया था, यहाँ पे ना इक्वल्स टू है, यहाँ पे तो देख लीजिए, यहाँ पे क्या है, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक लगा हुआ है। हाँ, मैं ऐसा करता हूँ one minus E one equals to करता हूँ यहाँ पे, या one equals to, one equals to E one minus this था, याद रखिएगा इसको, one equals to E one minus this. मैंने एक स्टेप और आगे क्या कर दिया था, ऐसा कर दिया था कि summation del X J upon del P one into P one upon X J right into T E J upon T E one equals to कर दिया था ई वन माइनस वन, और यहाँ से मैंने एक्सप्लेन किया था। ठीक है सर, ये सब बातें हो चुकी है, पिछला लेक्चर भी आप रिपीट कर सकते हैं वहाँ से अगर दिक्कत होगी तो। लेक्चर सुनते जाइए, यहाँ से देखते यहाँ से मुझे आगे जाना है इस, ये थोड़ा सा रनिंग है, इसको मैं बड़े आसानी से एक्सप्लेन करके निकलूँगा। क्या चीज़ होने वाला है ये, बड़े आराम से समझ लीजिए इसको, क्या चाहिए ये। देखिए इलास्टिसिटी डिस्कस करना किसके, प्रोडक्ट इन जनरल एंड किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट के। प्रोडक्ट इन जनरल एग्जांपल लीजिए, जैसे मान लीजिए टूथपेस्ट है, मैं सिगरेट का भी एग्जांपल ले सकता था लेकिन बहुत सारे ब्रांड का मुझे नाम नहीं पता है, इसलिए वो दिक्कत हो जाएगा मेरे लिए। टूथपेस्ट देखिए, टूथपेस्ट में कॉलगेट है, एक ब्रांड है। कॉलगेट के अलावा और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है, बबूल हो सकता है, क्लोजअप हो सकता है, उसके बाद और, और भी देख लो भाई, दंत कांति भी आजकल बाबा रामदेव का लोग इस्तेमाल करते हैं। और क्या हो सकता है, क्लोजअप बोल ही दिया मैंने, सेंस क्या होता है एक बड़ा अच्छा सा होता है, मैं भूल गया, मैं नाम ही भूल गया था, सेंसोडाइन हो सकता है। तो बहुत सारे टूथपेस्ट हो सकते हैं। लेकिन देखो अगर मैं कहूँ कि आपकी इलास्टिसिटी, प्लीज़ बच्चा भी मुझे पढ़ाने दो, डिस्टर्ब मत करो प्लीज़, I am sorry. मैं आपसे पूछूं कि टूथपेस्ट का इलास्टिसिटी क्या हो सकता है, तो कहोगे सर टूथपेस्ट का सब्स्टिट्यूट ढूंढना पड़ेगा, कौन कौन हो सकता है।
टूथपेस्ट का प्राइस बढ़ने पे आप क्या परचेज करोगे? टूथपेस्ट की प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो आप सब्सिट्यूट करोगे किधर की तरफ? बहुत कम ऑप्शन आपके पास है। जैसे कि आपको सर हम लकड़ी से कर लेंगे, बैम्बो स्टिक से कर लेंगे, या फिर हम लाल दंत मंजन, डाबर लाल दंत मंजन से कर लेंगे। तो आपने क्या देखा, मुझे भी याद नहीं ज़्यादा, और आप भी सोच कर देख लो, तो टूथपेस्ट का ऑप्शंस आपके पास बहुत कम है, नहीं है। लाल दंत मंजन पुराने ज़माने में गाँव में तो लोग मतलब चिकनी मिट्टी से भी कर लेते थे, वो अलग बात है, लेकिन आज के ज़माने में लाल दंत मंजन हो सकता है, जो दातुन होता है बैम्बो स्टिक, वो बहुत अच्छा चीज़ होता है, बहुत ही अच्छा चीज़ होता है, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ये प्रैक्टिकली प्रैग्मेटिकली पॉसिबल नहीं है कि हर रोज़ आप करें, इसलिए टूथपेस्ट घर घर में है और वही लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए क्या होता है कि टूथपेस्ट के हमारे पास सब्सटीट्यूट बहुत कम है, तो उसकी इलास्टिसिटी उसी हिसाब से डिसाइड होगी। लेकिन अगर मैं कोलगेट की बात करूं, मैं कहूँ कि टूथपेस्ट के अंदर किसी ब्रांड की बात करूँ, तो मेरे पास बहुत सारे ब्रांड, मैंने नाम एग्जाम्पल दे दिए, कोलगेट का एग्जाम्पल दिया, सेंसोर, सेंसो, सेंसोडाइन हो गया, क्लोजअप हो गया, बबूल हो गए, बहुत सारी चीज़ हो गए। तो अगर आपका कोलगेट का प्राइस बढ़ गया तो आप क्या करोगे, सेंसोडाइन की तरफ चले जाओगे, क्लोजअप की तरफ चले जाओगे, बहुत सारे ब्रांड आपके पास है। तो इससे क्या नतीजा निकला देखो, the price elasticity of Gold Flake, ये सिगरेट के टर्म्स में बोल रहा है, is greater than the price elasticity of cigarette in general because there are many more substitute for the gold flakes. अगर मैं सिगरेट के अंदर जाऊं तो बहुत सारे ब्रांड हो सकते हैं हमारे पास, गोल्ड फ्लेक हो सकते हैं, और भी कोई ब्रांड होंगे मुझे पता नहीं है, तो कुछ भी कोई खरीद सकता है। लेकिन मैं सिगरेट की बात करूं तो सिगरेट का सब्स्टिट्यूट क्या हो सकता है? बीड़ी हो सकता है, देखो सिगार हो सकता है, पाइप्स हो सकते हैं, हुक्काज हो सकते हैं। ये आपस में कॉमन सी बात करने वाली बात है, इसलिए मैं बात करके ही समझा रहा हूं आपको। अगर आप सिगरेट की बात करोगे तो आपको बीड़ी है, सिगार है, पाइप्स एंड हुक्काज है। आप खुद बताओ, जिनको सिगरेट पीने की आदत है, क्या उसका बीड़ी से काम चलेगा? नहीं चलने वाला है। सिगार से चलेगा नहीं, उनको सिगरेट ही चाहिए। अगर उनके पास कोई रास्ता नहीं बचता है तो फिर दो चार पाँच घंटे वो सिगार विगार बीड़ी वीड़ी पी करके काम निकाल सकता है, अदरवाइज सिगरेट पीने वाला बंदा सिगरेट ही पिएगा। बात समझ गए? लेकिन जब सिगरेट के अंदर घुसेंगे हम, अगर किसी स्पेसिफिक ब्रांड की बात करेंगे तो फिर मेरे पास ढेर सारे ब्रांड है, गोल्ड फ्लेक भी है, और भी आप जान लो, गूगल कर लो, पता कर लो और कौन कौन से ब्रांड हो सकते हैं। तो वही कह रहा है कि price elasticity of Gold Flake, मतलब particular brand of cigarette is greater than, greater than का मतलब क्या हुआ कि अगर गोल्ड फ्लेक का प्राइस बढ़ेगा तो लोग क्या कर लेगा, सब्स्टिट्यूट कर जाएगा, तुरंत जंप कर जाएगा किसी ब्रांड की तरफ। Then the price elasticity of cigarette, cigarette का प्राइस अगर बढ़ेगा इन जनरल तो लोग सब्स्टिट्यूट नहीं कर पाएगा, क्योंकि सिगरेट से सब्स्टिट्यूट करना होगा तो जो चीज़ पीना होगा उससे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी, बीड़ी सिगार पाइप हुक्का से सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी। तो किसी पर्टिकुलर, किसी जनरल गुड्स की बात करो तो उसकी सब इलास्टिसिटी क्या होती है, कम होती है, और उनके अंदर किसी पर्टिकुलर ब्रांड की बात करो तो इलास्टिसिटी ज़्यादा होती है। यही कह रहा है।
Thus in general rule the more narrowly more narrowly the commodity is defined the greater is the price elasticity demand. ये सेंटेंस आपको याद रखना है। मोर नैरोली मतलब क्या हुआ? मैं टूथपेस्ट के बारे में बात करूं तो इन जनरल बात कर रहा हूं टूथपेस्ट, ठीक है। अगर मैं उसके अंदर जाता हूं कोलगेट, जिसका मतलब क्या हुआ? मोर नैरोली, ज़्यादा डिटेल हम डिस्कस कर रहे हैं किसी गुड्स के बारे में, और किसी गुड्स के बारे में ज़्यादा डिटेल हम जाएंगे, मोर नैरोली डिस्कस करेंगे, तो उसकी इलास्टिसिटी क्या होगी? ऑफ कोर्स जनरल से तो ज़्यादा होगी। The more narrowly a commodity is defined, greater is the price elasticity of demand. यहाँ तक ये प्राइस इलास्टिसिटी बात खत्म होती है। अब नया टॉपिक शुरू होता है, income elasticity and fraction of income spend on goods. ये आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। लिखिए जी बच्चे, आज की क्लास में टॉपिक लिखो सबसे पहले, income elasticity and fraction of income spend on goods. पिछले क्लास में अभी तक ज़्यादातर मेरा फोकस किस पे था? फोकस था मेरा प्राइस पे। अब बात हो रही है इनकम की, income elasticity and fraction of fraction of income spent on a good. Income elasticity and fraction of income spent on a good. Yes sir. अब आप देखिए क्या कहना चाह रहे हैं। देखो ये इनकम इलास्टिसिटी का मतलब क्या हुआ, उसको किससे डिनोट करते थे हम लोग? ई वाई, ई वाई से। और ये भी क्या हो सकता है, मोर देन वन हो सकता है, और ई वाई क्या हो सकता है, लेस देन वन हो सकता है। ठीक है जी, राइट। और इनकम का कौन सा पोर्शन, फ्रैक्शन ऑफ इनकम, मतलब कितना आप उस पर खर्च करते हो। देखो मैं बताता हूँ, मान लो दो गुड्स ले लो, एक ले लो एक्स और दूसरा ले लो वाई। एक्स का प्राइस कितना है पी एक्स, वाई का प्राइस कितना है पी वाई। इस पे एक्सपेंडिचर कितना है पी एक्स इंटू एक्स या क्यू एक्स ले लो, ये एक्सपेंडिचर है। इस पे एक्सपेंडिचर कितना है P Y into Q Y. हमारी टोटल इनकम कितनी है, मान लो वाई है, हमारी टोटल इनकम कितनी है वाई है। इससे क्या पता चलता है कि हम अपने टोटल इनकम का कितना प्रोपोर्शन इस पे खर्चा किया और हमने टोटल इनकम का कितना प्रोपोर्शन इस पे खर्चा किया। इससे क्या हुआ कि मेरी हेडिंग जो डिफाइन हो गया, जो हेडिंग मैं अभी डिस्कस करूंगा वो डिफाइन हो गया। इनकम इलास्टिसिटी को मैंने इसे नोट किया और बताया कि ये more than one and less than one भी हो सकता है। और fraction of income spend on a goods, ये फ्रैक्शन ऑफ इनकम है जो आपने गुड्स पे खर्चा किया। इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है, आज मुझे इसके बारे में इस क्लास में डिस्कस करना है। ठीक है जी, इसको एक्सप्लेन करने से पहले छोटी सी बात और समझ लो, जो बेसिक बात है। अगर E Y more than one है और E Y less than one है तो जनरली क्या होता है बिहेवियर किसी कंज्यूमर का।
E Y more than one से मतलब क्या है? इलास्टिसिटी ज़्यादा है। इलास्टिसिटी ज़्यादा का कोई एग्जांपल लो, जैसे कार, जैसे कोई लग्जरियस गुड्स, उसकी इलास्टिसिटी क्या होती है? ज़्यादा होती है। इस केस में क्या होता है कि अगर बंदे की इनकम बढ़ती है तो एक्सपेंडिचर क्या होता है? बढ़ जाता है। अगर बंदे की चेंज इन वाई ज़्यादा हुई तो चेंज इन एक्सपेंडिचर भी क्या होगा? ज़्यादा हो जाएगा। अब यहाँ आ जाओ, अगर इलास्टिसिटी लेस देन वन है, वाई बढ़ती है तो एक्सपेंडिचर क्या हो जाता है? घट जाता है। अगर इनकम किसी का बढ़ता है तो एक्सपेंडिचर क्या होता है? घट जाता है। एग्जाम्पल ले लो, जैसे मान लो नमक की, सॉल्ट की बात कर लो, अगर कोई बंदा दस हज़ार रुपये महीना भी कमाता है तो उतना ही सॉल्ट इस्तेमाल करता है। अगर कोई बंदा एक लाख रुपये महीना कमाता है तो उतना ही सॉल्ट इस्तेमाल करता है। तो क्या देखा आपने, उसकी इनकम बढ़ गई तो सॉल्ट पे खर्च होने वाला प्रोपोर्शन क्या हो गया? कम हो गया। क्योंकि सर एक्सपेंडिचर तो सेम ही है, एक्सपेंडिचर इन रुपीज सेम है, लेकिन expenditure in with respect to price, sorry income. जैसे मान लो कोई बंदा सौ रुपया नमक पे खर्च करता है और वो दस हज़ार रुपया कमाता है, और कोई बंदा सौ रुपये नमक पे खर्च करता है और वो एक लाख कमाता है, एक लाख कमाने से उनकी इनकम क्या होगी, उनकी एक्सपेंडिचर ऑन सॉल्ट क्या होगी, बढ़ नहीं जाएगी। ये यहाँ भी सौ रुपया ही था और ये यहाँ भी सौ रुपया ही होगा। तो आपने क्या देखा, फ्रैक्शन क्या हो गया, कम हो गया। आपकी जो एक्सपेंडिचर थी उसका जो रिलेशनशिप था किसके साथ, इनकम के साथ, जो प्रोपोर्शन था वो क्या हो गया, कम हो गया। यहाँ एग्जाम्पल ले लो, कार का एग्जाम्पल ले लो। अगर मान लो कोई बंदा दस हज़ार रुपये महीना कमा, चलो एक लाख ले लो, एक लाख महीना कमाता है तो एक लाख महीना से वो सपोज करो गाड़ी का इंस्टॉलमेंट भरता है, इंस्टॉलमेंट के टर्म्स में समझ लो, बीस हज़ार महीना भरता है, छोटी गाड़ी इस्तेमाल करता है। अगर वो दो लाख महीना कमाने लगा तो हो सकता है वो क्या करे, चालीस हज़ार महीना इंस्टॉलमेंट भर दे गाड़ी की, तो बड़ी गाड़ी खरीद सकता है। तो आपने क्या देखा, उसके एक्सपेंडिचर क्या बढ़ गया, क्योंकि कार क्या है, लग्जरियस गुड्स है। बहुत जल्दी बोल रहा हूँ क्योंकि कॉमन सी बात है ये। लास्टली फिर समझ लो, अगर E Y is more than one तो इनकम बढ़ेगी तो एक्सपेंडिचर बाय इनकम भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। अगर E Y is less than one तो इनकम बढ़ेगी तो इनकम एक्सपेंडिचर अपॉन वाई क्या होगी, घट जाएगी, प्रोपोर्शन घट जाएगा। कोई बंदा पाँच लाख महीना कमाएगा तो ऐसा नहीं कि वो घर में सौ बोरी नमक गिरा देगा कि चलो मैं पाँच लाख महीना कमाता हूँ तो सौ बोरी नमक ले आता हूँ, ऐसा नहीं होता है भाई, जितना नमक चाहिए उतना ही चाहिए। मुझे लगता है आप समझ गए। इन्हीं बातों को अब हम लोग क्या करते हैं, इन्हीं चीज़ों को मैथमेटिकली डिराइव करने के लिए ये टॉपिक मैंने पिकअप किया है। आइए जी, मान लीजिए किसी बंदे का इनकम क्या है, लेट इनकम वाई है, इनकम उसकी वाई है और जो गुड्स है वो एक्स है और जो प्राइस है वो पी एक्स है, तो ऑफकोर्स एक्सपेंडिचर क्या होगा, P X into X, P X into X, ये उसका एक्सपेंडिचर है। प्रोपोर्शन क्या होगा, प्रोपोर्शन क्या होगा इनकम के रेस्पेक्ट में? P X into X upon Y, P X into X upon Y, ये प्रोपोर्शन में वो एक्सपेंडिचर कर रहा है, ठीक है। अब क्या हुआ? इनकम इंक्रीज, इनकम इंक्रीज कैसे? पहले इनकम वाई थी, अब इनकम हो गया Y plus del Y. Change in income क्या आ गया? डेल वाई आ गया, चेंज इनकम डेल वाई हो गया। पहले इनकम ये थी, अब इनकम ये हो गई है, इनकम बढ़ी है, कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं। तो पहले कंजम्पशन क्या थी? पहले कंजम्पशन थी मान लो एक्स, अब कंजम्पशन क्या हो गया? Del X. Change in consumption, change in consumption क्या हो गया? डेल एक्स हो गया। Change in consumption del X हो गया। यस सर। अब आप एक बात समझिए कि आपने पहले कितना एक्सपेंडिचर किया था, पहले आपने एक्सपेंडिचर किया था, एक्सपेंडिचर बिफोर क्या किया था आपने? P X into X. Expenditure after, ये आफ्टर एंड बिफोर मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप समझ रहे हैं बातों को। एक्सपेंडिचर आफ्टर मतलब इनकम बढ़ने के बाद, इनकम बढ़ने के बाद क्या होगा? प्राइस तो वही है, पी एक्स है, क्वांटिटी कितना परचेज कर रहे हैं? एक्स एंड डेल एक्स, ये क्वांटिटी परचेज कर रहे हैं, P X into X plus del X. अब क्या प्रोपोर्शन है? प्रोपोर्शन क्या होगा? अब एक्सपेंडिचर है P X into X plus del X divide by income कितनी है? वाई प्लस डेल वाई। ये प-, अब का प्रोपोर्शन है, और पहले का प्रोपोर्शन कितना था इसको पहले हाईलाइट कर देता हूँ मैं आपको। ये अब का प्रोपोर्शन है, आपने एक्सपेंडिचर के प्रोपोर्शन में, सॉरी इनकम के रेस्पेक्ट में कितना खर्चा किया है, ये अब आ गया, समझते जाओ। और पहले क्या था? पहले ये था। कॉम्प्लिकेट लग रहा है, कोई बात नहीं, फिर से रिपीट करता हूँ, लेकिन स्टडी मटेरियल में भी सब बातें लिखी है, चिंता मत करना। पहले का एक्सपेंडिचर क्या था? P X into X, income क्या था? वाई, तो P X into X upon Y. अब का उसका एक्सपेंडिचर क्या है? P X into X plus del X, क्योंकि क्वांटिटी बढ़ गई, और इनकम क्या? Y plus del Y. Yes sir. ये दोनों प्रोपोर्शन का एक मैं क्या करता हूँ, रेशियो निकाल लेता हूँ, दोनों प्रोपोर्शन का रेशियो निकाल लेता हूँ। तो क्या होगा? New fraction, new proportion, new fraction of, fraction of income spent on good, new fraction of income spent on good divide by original fraction of income spent on good. New fraction of income spend on good divide by original fraction of income. तो न्यू कितना है? न्यू है P X into X plus del X divide by Y plus del Y. और इससे पहले क्या था उसको मैं जस्ट रिवर्स करके लिख देता हूँ, जरूरत क्या इतना टाइम पास करने का। Y upon P X into X, समझ गए ना, रिवर्स कर दिया। इससे क्या होगा, ये एक्स और ये एक्स, पी एक्स पी एक्स क्या आ गया। अल्टीमेटली क्या मिला, अल्टीमेटली मिला x plus del x divide by x into y upon y plus del y. Short में कर दिया बच्चे, आप लोग मैथमेटिक्स में काफ़ी माहिर हो, हमसे भी ज़्यादा फास्ट हो गए, आप चिंता मत करो। अब और क्या करेंगे, इसको ऐसे करते हैं, ये हो जाएगा आपको x plus del x upon x into, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ मैं आपको y one upon y plus del y upon y. कर सकते हैं, देखो, बोलो कर सकते हैं, बोलो ना जल्दी से। यस सर कर सकते हैं। ये वाई ऊपर चला जाएगा, इसका नतीजा क्या निकलेगा, इसका नतीजा निकलेगा x plus del x upon x divide by y plus del y upon y. मज़ा आ गया, करके देखना, पक्की बात मज़ा आएगा, कुछ नहीं है इसमें। ये क्या होगा, आप one plus del x upon x divide by one plus del y upon y. लिख लो पहले यहाँ तक, ठीक है, यस सर। अब इसको मैं इलास्टिसिटी के फॉर्म में ले जाना चाहूँगा, तो क्या करूँगा, इसको मल्टीप्लाई करूँगा, multiplying numerator and denominator by y by del y. Numerator denominator को क्या करेंगे, वाई बाय डेल वाई से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। तो क्या हो जाएगा इससे, देखो ये हो जाएगा one plus one plus del x upon x divide by into y upon del y divide by one plus del y by y multiply by y by del y. कोई फर्क पड़ेगा नहीं। इसको और एक्सप्लेन करो, y by del y plus del y del x by x into y by del y divide by one sorry y by del y plus del y by y into y by del y. दोनों पार्ट से मल्टीप्लाई कर दिया इसको। इसका क्या नतीजा होगा, ये और ये कट जाएगा, ये और ये कटेगा और ये और ये कटेगा। अल्टीमेटली क्या आएगा, अल्टीमेटली आएगा y by del y plus ये होगा del x by del y into y by x divide by y by del y plus one. क्या आ जाएगा, y by del y plus ये इलास्टिसिटी ऑफ वाई हो जाएगा, y by del y plus one. मज़ा आ गया।
क्यों मज़ा आ गया? पूरा कंक्लूजन भी बताता हूँ अभी आपको, लिख लो पहले यहाँ तक। छोटे से एक्सप्लेनेशन में इतना टाइम नहीं लगा सकते, आप खुद भी देख सकते हो करके, कुछ नहीं है, टेंथ क्लास की मैथमेटिक्स है और क्या है ये, कुछ नहीं है। वीडियो पॉज कीजिए, समझते जाइए, लिखते जाइए। मैंने भी आपको डिजाइन करने के चक्कर में टाइम दे दिया आपको लिखने के लिए, ये जानबूझ के टाइम पास करता हूँ ताकि लिखो तो सही, फटाफट लिखो ना, लिखते जाओ। अब मैं आपको कहूँगा जो कंक्लूजन आपके सामने आया है उसको एक बार ढंग से पढ़ो। न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को, वाई बाई डेल वाई ऊपर भी है, वाई बाई डेल वाई नीचे भी है, ई वाई ऊपर है और वन नीचे है। क्या फर्क है दोनों में? सिर्फ फर्क है ई वाई और वन की। अगर ई वाई की वैल्यू वन आ जाए तो इसका मतलब दोनों सेम हो गया। ई वाई की वैल्यू वन हो जाए तो दोनों सेम हो गया। अगर ई वाई की वैल्यू मोर देन वन हो गया, इसका मतलब न्यूमरेटर ज़्यादा हो गया। मेरी बात पर ध्यान दिए, ई वाई वन तो इसका मतलब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर क्या सेम, कट के वन ही हो जाएगा। अगर ई वाई की वैल्यू मोर देन वन हो गया, इसका मतलब numerator is more than the denominator and vice versa. You understand? Yes sir. आइए ना, अब इसको लिखाते भी तो हैं, इसका कंक्लूजन भी तो होने वाला है, अभी कहाँ फाइनल हुआ इस बात को। लिखो, सबसे पहले इसका कंक्लूजन भी लिखते जाओ। देखो तीन केस में इसको हम डिस्कस करते हैं एक बार में, क्विक क्विक टाइम में, ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे हम। पहली बात है कि अगर E Y is what more than one, तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया numerator is more than denominator. और आप ध्यान दो, अभी मैंने कुछ देर पहले क्या कहा था कि न्यूमरेटर में क्या है, न्यूमरेटर में क्या था? न्यूमरेटर में था new fraction of income spend on goods, income के बढ़ने के बाद जो एक्सपेंडिचर था, और डिनोमिनेटर में ओल्ड था। इसका मतलब साफ सी बात हो गई, इसका मतलब हो गया expenditure after increase in income is more than expenditure before increase in income. हुआ ना? अगर आपका एक्सपेंडिचर बढ़ गया अगर इनकम बढ़ा तो, क्योंकि न्यूमरेटर में क्या था, न्यूमरेटर में था न्यू एक्सपेंडिचर और डिनोमिनेटर में क्या था, ओल्ड एक्सपेंडिचर। मैं न्यू एंड ओल्ड की भाषा में बोलता हूँ, तो यहाँ क्या था न्यू एक्सपेंडिचर और यहाँ क्या था ओल्ड एक्सपेंडिचर, और ये वैल्यू क्या हो गई मोर देन वन हो गई। इसका मतलब new expenditure is what more than the old expenditure. ऐसा कब हुआ? जब E Y is what more than one. इसका मतलब अगर इलास्टिक गुड्स है, अगर इलास्टिक गुड्स है और तो उस केस में इनकम के बढ़ने से एक्सपेंडिचर भी क्या होता है, बढ़ जाता है। ये साबित करना था। दूसरी बात, if E Y equals to one तो क्या होगा? इसका मतलब new expenditure इनकम बढ़ने के बाद का एक्सपेंडिचर और ओल्ड एक्सपेंडिचर इनकम बढ़ने से पहले का एक्सपेंडिचर आर द सेम, कोई फर्क नहीं पड़ा। या यूनिटरी इलास्टिक हो गया, unitary elastic, unitary income elasticity हो जाएगा ये, unitary income elasticity, unitary income elasticity आ गया। यहाँ पे क्या हुआ, इलास्टिक आ गया। इस केस में क्या हुआ, if E Y is less than one, इसका मतलब क्या हुआ, numerator is less than denominator, इसका मतलब न्यू एक्सपेंडिचर, आप समझ रहे हैं ना, मजा आ गया ना, less than what, old expenditure, इसका मतलब क्या हो गया, इन इलास्टिक हो गया। इनकम बढ़ने से, नमक वाली बात, नमक वाली बात, सॉल्ट, इनकम बढ़ गया तो एक्सपेंडिचर क्या हो गया, प्रोपोर्शनेटली कम हो गया। जल्दी जल्दी मैं क्यों बोल रहा हूँ यार, नाइन्थ classes हो गई इलास्टिसिटी पे, नाइन्थ classes, ठीक है ना, तो अब थोड़ा जल्दी बोलना पड़ेगा। और मैंने जितने आराम से पहले समझा दिया ना, उसके बाद तो ये सब बातें आप फटाफट समझ रहे होंगे। लिखते जाओ फटाफट, वक्त आपके पास, लिखते जाओ। और मैं पहले भी कहा कि आप ये सोचकर समझकर ये लास्ट के दो classes को मत पढ़ो कि ये एग्जाम में आएगा कि नहीं आएगा। ये सोच कर पढ़ो कि अगर ये सारे कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग में गए ना तो बुरे से बुरे वक्त में कोई भी सवाल आ जाएगा ना, हम कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। अगर कोई न्यूमेरिकल आप नहीं कर पाते हैं, कहीं किसी न्यूमेरिकल में फंसते हैं, दिमाग अप्लाई नहीं कर पाते हैं, इसका मतलब है कि आपकी ब्रेन की पूरी एक्सरसाइज नहीं हो पाई है। आप इकोनॉमिक्स को, खासकर इलास्टिसिटी और डिमांड को जो टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूँ, उसको हर तरीके से समझना सीखा नहीं है, हर एंगल से समझना नहीं सीखा है। आपने बस एक ब्रीफ तरीके से सीख लिया और उसी तरह के सवाल करने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं पॉसिबल है, नहीं बनेगा। सवाल इकोनॉमिक्स में क्या आता है, अप्लाइड आता है, डायरेक्ट सवाल नहीं आता है, घुमा फिरा के आता है। और वो घुमा फिरा के बंदा वही कर सकता है जो घुमा फिरा के पढ़ाओ, हर एंगल से सवाल कॉन्सेप्ट को ले आओ, ये क्या है, वो क्या है, ऐसे क्या, वैसे क्या है, हर तरीके से जो सोच समझ रखता हो ना वही सवाल कर पाएगा। ठीक है जी, ठीक है जी। आप लोग क्या देखोगे, मैं कभी कभार ना बोलते बोलते काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव हो जाता हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं आप धीरे से बोलता हूँ। एग्जामिनर काफ़ी शातिर होते हैं इकोनॉमिक्स में, खासकर कुछ भी सवाल कहीं से घुमा फिरा के पूछते हैं, तो आपको भी दिमाग को क्या करना पड़ेगा, शातिर बनाना पड़ेगा। नेगेटिव सेंस में नहीं बोल रहा हूँ, पॉजिटिव सेंस में। शातिर मतलब ये हुआ कि आप भी ढेर सारे क्वेश्चन को फेस करो, हर तरीके से पढ़ने की कोशिश करो, तब देखना आपको कोई सवाल आपके सामने आएगा तो मुस्कुराओगे, अरे यार यहाँ पर तो ये कहा था, अच्छा इसका ये मतलब है, ओ। अदरवाइज क्या होंगे, आपके हाथ पाँव फूलेंगे, समझ ही नहीं आया क्या लिखा हुआ है। आपको लगेगा ये इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन हो भी सकता है क्या, इसका लैंग्वेज ही समझ नहीं आ रहा है, है क्या चीज़ है, पता नहीं क्या एस एस टी पूछ दिया कि ज्योग्राफी पूछ दिया, पता नहीं क्या पूछ दिया, क्योंकि आपको लैंग्वेज में होगा, एनालिसिस में होगा, डिफरेंट मीनिंग में होगा, इनडायरेक्टली पूछा गया होगा, आप समझ नहीं पाओगे।
इसलिए आप टाइम दो, पढ़ो, हर एंगल से पढ़ो, क्वेश्चन से मत घबराओ। जितने ज़्यादा न्यूमेरिकल फेस करोगे उतना स्ट्रांगली फील करोगे। कई बच्चे क्या होता है, इकोनॉमिक्स का नाम सुनते ही समझते हैं ये क्या होगा, ये तो बेड टाइम रीडिंग होगा, बुक लिया और पढ़ना स्टार्ट किया, कहानी खत्म। ऐसा नहीं है बच्चों, इकोनॉमिक्स इज जस्ट न्यू, आपके लेवल पे आके टोटली मैथमेटिक्स के इक्विवेलेंट हो जाता है, ग्राफिकल, मैथमेटिकल, एनालिटिकल ऐसा हो जाता है। साफ साफ मैंने कहा, अच्छी बात मेरे मुंह से भी निकल गई, इकोनॉमिक्स का यहाँ मतलब है ग्राफिकल, एनालिटिकल एंड मैथमेटिकल, यही है इकोनॉमिक्स। यहाँ पे थ्योरेटिकल हटा दो यहाँ से। कभी कभार क्या होता है ना कि अचानक से एक अच्छी बात मुंह से निकल जाती है, इकोनॉमिक में थ्योरेटिकल वर्ड हटा दो, एग्जाम में जो आएगा वो एनालिटिकल आएगा, मैथमेटिकल आएगा, ग्राफिकल आएगा, दैट्स इट। यस सर। तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे क्या पढ़ के करेंगे, अब कुछ और बात करते हैं। चलिए जी, आइए नेक्स्ट टॉपिक लिखिए, to prove that, next topic लिखो, to prove that weighted average weighted average of income elasticity elasticities of demand, to prove that weighted average of income elasticity of demand must be equals to unity, must be equal to unity. To prove that weighted average of income elasticity of demand must be equal to unity. क्या मतलब, पहले इसका मतलब ही समझ लो क्या होता है। देखो मान लो कि दो गुड्स है, एक एक्स है और दूसरा जेड है। इसकी इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होगी और उसकी इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होगी। इनकम इलास्टिसिटी मतलब क्या लिखता हूं मैं, E Y, E Y of good X, दूसरा E Z of good Z, E Y of good X and E Y of good Z, ये दो इनकम इलास्टिसिटी हो गए। वेटेड एवरेज का मतलब क्या हुआ? वेटेड एवरेज का मतलब हुआ expenditure on X divide by income, expenditure on Z divide by income. मतलब आप अपने टोटल इनकम का कितना हिस्सा एक्स पे खर्च करते हो, that is called this proportion, और अपने इनकम का कितना हिस्सा आप जेड पे खर्च करते हो। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ रेशियो क्या है, expenditure on X is to expenditure on Z.
Expenditure on X is to expenditure on Z, ये इसका प्रोपोर्शन है। मान गए? यस सर। तो अगर मैं कहूं कि आप वेटेड एवरेज निकालो तो कैसे निकालोगे? आप कहोगे sir E Y on X and यहां क्या लिखोगे? ई वाई ऑन जेड, और यहां प्रोपोर्शन क्या होगा? Expenditure on X, expenditure on Z. इसको इसको अगर मल्टीप्लाई कर दोगे और फिर सम करके एवरेज निकालोगे तो इसको क्या बोलेंगे हम? इसको बोलेंगे वेटेड एवरेज। क्या बोलेंगे इसको? वेटेड एवरेज। मतलब साफ सी बात है, मैं फाइनली लिख देता हूँ E Y income elasticity of X multiply expenditure on X divide by Y plus income elasticity of Z, ये ऑफ है, डिवाइड बाय सॉरी हाँ multiply by expenditure on Z divide by Y. समझ गए? ये क्या चीज़ है? ये income elasticity on X of X है, और ये क्या expenditure on X divide by Y, इसकी प्रोपोर्शन हो गई। ये इनकम इलास्टिसिटी ऑफ जेड, ये दिस प्रोपोर्शन। अब ये जो वैल्यू आएगी ये आएगी आपकी यूनिटी, ये वन आएगा। यही आपको प्रूफ करना है। अभी तक मैंने क्या किया, प्रूफ नहीं किया, अभी तक मैंने सिर्फ इसके सेंटेंस का मीनिंग बताया है। किस सेंटेंस का? To prove that weighted average of income elasticities, दो गुड्स का income elasticity E X and E Z must be equal to one. Weighted average का मतलब क्या है? यहाँ वेट से मल्टीप्लाई किया, ये वेट है, ये वेट है। मैंने कुछ भी नहीं अभी प्रूफ किया, सिर्फ मैंने आपको सवाल समझाया है कि सवाल का मतलब यह है। अब इसको प्रूफ करिए, मीनिंग तो क्लियर है ना? यस सर। अब इसको प्रूफ कीजिए, क्या लिखिए आप? जो भी एक्सपेंडिचर आप करेंगे वाई पे कितना करेंगे, टोटल इनकम क्या वाई आपकी है, और ये कहाँ करेंगे, इनकम इक्वल्स टू क्या होगा, एक्सपेंडिचर होगा। तो वाई इक्वल्स टू क्या होगा, expenditure on on X plus expenditure on Y, यही होगा। वाई इक्वल्स टू क्या होगा, एक्सपेंडिचर ऑन एक्स क्या होगा, P X into Q X, P X into Q X, या सिंपली एक्स ही लिख लो। अब प्लस क्या होगा, P Y into Y, Z ले लो, जेड वाई मतलब वाई को तो इनकम मान लिया। अब आप यहाँ देखोगे चेंज इन इनकम, अगर चेंज इन इनकम करें यहाँ पे हम, तो इनकम में अगर चेंज वाई होगा, डेल वाई होगा, तो यहाँ पे कितना चेंज होगा, del X into P X plus del Z into P Z. समझ गए? अगर आपकी इनकम डेल वाई से चेंज हुआ है तो उस इनकम को या तो आप इतनी क्वांटिटी एक्स की परचेज कर लोगे, इतनी क्वांटिटी जेड की परचेज कर लोगे, लेकिन एक्स और जेड की प्राइस क्या है, सेम ही है। ये पूरी कहानी है। अब आप डिवाइड कर दो दोनों साइड किससे, डेल वाई से, del Y upon del Y equals to क्या होगा, del X upon del Y into P X plus del Z upon del Y into P Z.
कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्की बात? नहीं सर। ये क्या हो जाएगा? वन। वन इक्वल्स टू क्या हो जाएगा? Del x upon del y into P x plus del z upon del y into P z. लिख लिया यहाँ तक? पक्की बात सर, लिख लिया यहाँ पे। अब क्या करो इसको आप, दोनों साइड मुझे मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना पड़ेगा। इसको मैं क्या करता हूँ, एक्स वाई एक्स वाई से मल्टीप्लाई करता हूँ, del x upon del y into x y by x y into P x, अब plus del z upon del y into x z upon x z into P z. समझ गए? दोनों साइड इसको लिख सकते हो हेडिंग में कि multiplying and dividing by what, इसको हेडलाइन कर देता हूँ यहाँ पे, multiplying and dividing by x y x y, multiplying and divide by x z x z, ये कर दिया। कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं सर। यहाँ पे एक्स जेड एक्स जेड नहीं करेंगे, यहाँ गलती कर दिया मैंने, यहाँ Y Z Y Z, Y Z and Y Z. क्यों ऐसा किया? पहली बात तो जान लो कि यहाँ फर्क तो कुछ नहीं पड़ने वाला, मैंने किया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ऐसा क्यों किया, इसका वजह है। इसका वजह यह है कि अब मैं इसको इलास्टिसिटी के फॉर्म में लेके आऊँगा, del x upon del y into y by x, y by x ले लिया, और फिर क्या बच जाएगा, इसको ब्रैकेट में ले लो, और यहाँ क्या बच जाएगा, यहाँ बच जाएगा इंटू वाई बाई एक्स ले लिया तो ये क्या हो जाएगा, x into P x upon y बच जाएगा, x into P x upon y बच जाएगा, प्लस यहाँ del z upon del y into y by z, bracket लो, इंटू क्या हो जाएगा वाई बाई जेड के बाद z into P two upon y, ये बच जाएगा। क्या फर्क पड़ा इस बात से? इससे फर्क ये पड़ा कि वन इक्वल टू ये क्या हो गया, ये हो गया income elasticity of Y, income elasticity of Y, ये हो गया इनकम इलास्टिसिटी ऑफ वाई। क्यों बोल रहा हूं मैं यार, इनकम इलास्टिसिटी ऑफ एक्स, और इनटू क्या हो गया, इनटू हो गया expenditure on x divide by total income. अब प्लस ये क्या हो गया, income elasticity of of Z multiply by expenditure on Z divide by total income. अब आप देखो कि जो आपको प्रूफ करना था वो प्रूफ हुआ कि नहीं। आप इनिशियली जाकर देखो, यही आपको प्रूफ करना था। देखो यहाँ पे Income elasticity of X multiply expenditure and X divide by Y, income elasticity of Z divide by expenditure and Z upon Y. यही प्रूव करना था। ये क्या है? ये है आपका इनकम इलास्टिसिटी, वाई से इनकम हो गया, of what, X divide by, sorry multiply by expenditure on X divide by Y plus income elasticity of Z divide by, sorry multiply by expenditure on Z divide by Y. हुआ कि नहीं हुआ? देखो ये इलास्टिसिटीज है, ये इलास्टिसिटीज है, इसका वेटेड एवरेज ये है, इसका वेटेड एवरेज ये है, और उसका सम किसके इक्वल है? वन के इक्वल, इक्वल टू है। ये प्रूफ हुआ कि नहीं हुआ? यस सर, ये पूरा प्रूफ हो गया। तो कह सकते हो कि जितने भी गुड्स हैं उसकी जो इनकम इलास्टिसिटी है उसका मल्टीप्लाई किससे कर देंगे? वेट से। वेट मतलब जितना प्रोपोर्शन उस पर खर्चा हुआ है, जितना प्रोपोर्शन इनकम का उस पर खर्चा हुआ है। सिंपल शब्दों में कोई भी गुड्स हो, कोई भी गुड्स हो, जैसे मान लो E Y of X into expenditure X divide by Y plus E Y of Z upon multiply expenditure on Z by Y plus E Y of M into expenditure on M divide by Y. ये सभी क्या होगा? हमेशा इक्वल टू किसके होगा? वन होगा। यस सर, यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई। जितनी बातें मुझे एक्सप्लेन करनी थी आपको बेसिक वार्म अप classes से लेकर के, कुछ अच्छी अच्छी बातों से लेकर के, कुछ ग्राफिकल बातों से लेकर के और लास्टली कुछ कॉम्प्लिकेट बातों तक, हर चीज़ मैंने क्या किया आज की क्लास में कंप्लीट कर दिया है। इसके बाद की क्लास क्या बचती है कि इसके बाद मैंने आपके लिए लगभग थर्टी फोर्टी न्यूमेरिकल्स बना रखे हैं। वो न्यूमेरिकल्स कुछ एनालिटिकल न्यूमेरिकल्स है, कुछ ग्राफिकल है, कुछ सॉल्यूशंस है। वो सारे सॉल्यूशंस आपको स्टडी मटेरियल मिलेंगे, उसके सारे सॉल्यूशंस जितने भी है, ये सब कुछ यहाँ पे एक्सप्लेन्ड है। मेरा लेक्चर आपके सामने रखना है, लेक्चर सामने के रख के मेरे लेक्चर को सुनते जाना और स्टडी मटेरियल को सामने रखते जाना है। बड़े आराम से एक रेड पेन लेना है, उस पर खाली खाली जगह में भरते जाना है, मज़ा आ जाएगा, सही कह रहे हैं। और फिर आपको क्या करना है, खाली वक्त में उसको सोचना समझना भी है। सबसे बड़ी बात और सबसे पहली बात तो यह है कि इकोनॉमिक्स को लाइटली नहीं ले सकते आप इस लेवल पे आकर के, एकदम लाइटली नहीं ले सकते। अगर आप लाइटली लेना स्टार्ट तो फिर तो भाई कुछ नहीं हो सकता आपका। कई बच्चे कहते हैं, मैं इसलिए बार बार ये बोल रहा हूँ, आगे चल के तो आपको खुद समझ में आ ही जाएगा है क्या चीज़। कई बच्चे कहते हैं यार फर्स्ट सेमेस्टर तो बहुत आसान है, हो जाएगा, ये है वो है। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई आसान नहीं है। अगर थ्योरेटिकल आता तो आसान होता, अगर क्या आता है, ग्राफिकल आता है, एनालिटिकल आता है, न्यूमेरिकल आता है, तो आसान कैसे हो गया। मैंने आपके लिए बहुत सारे न्यूमेरिकल सिंपल से लेके मुश्किल तक बना रखे हैं। ये न्यूमेरिकल आपके सामने है, मैं देख सकता हूँ तो कुछ न्यूमेरिकल्स उसके सॉल्यूशंस भी आपके सामने होंगे, कुछ मुझे एक्सप्लेन भी करना तो मैं एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। तो ये बात रही। आगे चल के अगर ज़रूरत पड़ी, ज़रूरत पड़ेगी मेरे ख्याल से तो कुछ न्यूमेरिकल की क्लास लगवाएँगे। अगर आपकी साइड से डिमांड आया तो क्योंकि न्यूमेरिकल्स एंड उसके सॉल्यूशंस में मैंने प्रोवाइड करवा दिया आपको। अगर फिर भी बच्चे डिमांड करते हैं कि सर नहीं, मुझे कुछ न्यूमेरिकल्स आप करके दिखाओ सामने में तो ऑफकोर्स मेरे पास व्हाट्सएप मैसेज आपके आ ही जाते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली हम क्या करेंगे, क्लास बनाएँगे। लेकिन अभी मैं कुछ दिनों के लिए आपको टाइम देता हूँ कि पहले आप स्टडी मटेरियल की हेल्प से जो मैंने क्वेश्चंस दिया है, जो मैंने सॉल्यूशंस दिया है, उसके हेल्प से आप प्रैक्टिस करो। सिंपल सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट होगा, डिफिकल्ट जाएगा और लास्ट में बहुत डिफिकल्ट जाएगा। जितनी थ्योरेटिकल बातें मैंने सिखाई है, अगर ये तीस पैंतीस न्यूमेरिकल आपने कर लिए, सॉलिड हो जाएगा, बिल्कुल सॉलिड, रॉक सॉलिड। फिर भी दिक्कत होगी मुझे व्हाट्सअप करेंगे, मेरे नंबर आपको दे रखे हैं, आपके स्क्रीन पर भी नंबर मेरा दिख रहा होगा, मेरे चैनल्स भी आपको आपको पता ही होगा, उसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अगर कोई डिफिकल्टी आपको लगती है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर लिखिए, मैं आपको रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ, अदरवाइज आपकी मर्जी है कि अगर कुछ कमी लगती है तो मुझे आप ज़रूर कमेंट कर सकते हैं, इनबॉक्स कर सकते हैं। लेकिन अगर पब्लिकली लिखेंगे तो ये हमारे आपके बीच की बात अच्छी बात तो नहीं रहेगी ना। पब्लिकली लिख के आप क्या फ़ायदा है? टीचर स्टूडेंट्स के बीच में अगर कोई समस्या होती है तो उसको लिखना चाहिए। कहाँ लिखना चाहिए? व्हाट्सएप पे। हमारे रिलेशंस अगर पब्लिकली आप एक्सपोज करेंगे तो क्या होगा? हमें लेट डाउन करने से क्या फ़ायदा होगा? मैं पूरी कोशिश करता हूँ, फिर भी हो सकता है कोई समस्याएं हो, कुछ दिक्कत हो तो मुझे आप इनबॉक्स कर सकते हैं। आप समझ सकते हैं मैं इतनी बातें क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी तक जितनी ट्रायल classes पॉसिबल थी मैंने ट्रायल classes आपको दे दी है। अब ये सारे ट्रायल classes देखिए, इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपनी ज़रूरत के हिसाब से कीजिए। अगर आपको ज़रूरत नहीं तो मत कीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन हमारे आपके रिलेशंस हमेशा अच्छे रहनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट रहना चाहिए। कोई भी दिक्कत होगी आप इमीडिएट मुझे मैसेज कीजिए, चाहे एमएमए के बारे में हो या इकोनॉमिक्स के बारे में हो, किसी भी सेमेस्टर के बारे में हो, एग्जाम हो, सिलेबस हो, व्हाटएवर। मैंने पहले भी कहा कि आप अपनी एकेडमिक नीड्स के लिए हमारा नंबर सेव कर लीजिए। मैडम खुशबू झा पढ़ाती है यहाँ पे मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स एंड इकोट्रिक्स, मैं पढ़ाता हूँ इकोनॉमिक्स। हम सब मिलकर इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लास्ट तक जाते हैं, एम ए इकोनॉमिक्स की क्लासेस भी लेते हैं, बहुत कुछ करते हैं। धीरे धीरे आपको मेरे बारे में पता चलता रहेगा। जाइए मेरे वेबसाइट पे, जाइए मेरे यूट्यूब चैनल पे, मुझसे बात कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए। God bless you all, take care, bye bye and see you.